सेंट, आम काजल, आम सागर, आज हम रियक्शन करनी वाले हैं, नमाज ए तो बाका तरीका, तो चलिए पहले वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो देखते हैं नमाज ए तोबा का तरीका, आपको शेयर करने जा रहे हैं, याद रखें, खता इनसानी फितरत में रख दी गई है, अंबिया एकराम आलिहमस्सलाम के सिवा, कोई इनसान नहीं कस्तन या बिला कस्त गुनाव खता में मुबतला ना हुआ हो, ये प्यारे आल्लह करीम का करम है, कि उसने बंदे को तोबा का खुबसुरत अमल सिखाया, जो गुनाहों को दो देता है, आल्लह करीम की शानी करीमी और रहीमी देखें, कि जब बंदा किसी नेकी का सिर्फ इरादा करता है, तो एक नेकी लिख दी जाती है, फिर जब वो उस नेकी पर अमल करे, तो उसके लि तो आल्लह को ऐसा बंदा बहुत ही ज़्यादा पसंद है, कि जो गुनाह कर बैठा और फिर गुनाह के बाद सची तौबा की उसको तौफीक नसीब होगी, क्योंकि गुनाह करने वाला जब गुनाह कर बैठता है, तो आल्लह करीम तो इलान फर्माता है, अगर तुम इसकद दर गुना करो, कि वो आसमान तक पहुंच जाएं, और फिर तवबा करो, तो अल्लह करीम तुमें मुआफ फरमा देगा, क्योंकि वही है जो अपने बंदों की तॵबा कबोल फरमता है, और उनकी घल्दियों से दर गुजर फरमता है, क्योंकि जब बंदा तॵबा कर लेता है अगर वो अपनी तॵबर पर काइम रहे, तो निहाएत करम नाजी फरमते हुए, अल्लह तबारको टाला ने, गुरान करीम में फरमाया, ऐसे लोगों की बुराईयों को अल्लह करीम जो है, वो नेकियों में बदल देखा, तो लहाज़ गुनाहों पर तॵबा में ताखीर न ही करनी चाहिए, ना जाने जिन्दी की मोहलत दे या ना दे, क्यूंकि आज कल करने वाले हलाक हो गए, हकीम लुक्मान अल्ही रह्मान ने अपने बेटे को नसीयत में यही फरमाया, बेटा तॵबा में कल तक ताखीर न करो, क्यूंकि मौत अचानक आ जाती है, मौज़स हम हम आज इसकी वीडियो में चलते हैं कि नमाज तॵबा का तरीका क्या है, जो आप समात फरमाएंगे, आपने क्या करना है सबसे पहले, दो रकात नमाज तॵबा की नियत करनी है, इस तरह अदा करनी है, कि हर रकात में बाद अज़ फातिहा, यनि सुरह फातिहा, अलहम शरी इस तग्फार सत्तिर या सो बार पड़ें, अस्तग्फिर ल्लाह रभी मिन कुली दंबिम वा अतूबु इले, मैं दोबार रपी करता हूं, कि हर नका मारकात में बाद अज़ फातिहा, पांच मर्तबा आपने सुरह इخलास, यनि कुल हो ल्लाह अहद पढ़नी है, और नमा वा अतूबु इले, तो उसके बाद सौ बार आपने ये तस्भी पढ़नी है, सुबहान ल्लाह रजीम वा भी हम्दही, तो शुरु आखर में आपने दूरु शरी जो है, जरूर पढ़ना है, कोई सा भी दूरु शरी पढ़ने, आगास के अंदर भी पढ़ने, और आखर के ना करने का वादा करें, कि अल्लाह करीम से मुआफी मागने का बेहतरीन तरीका यही है, और फिर लाजमी अल्लाह करीम पर अच्छा गुमान रखें, कि जरूर अल्लाह करीम जो है, आपकी बख्षिश फर्मा देगा, अधिस पाक में आता है, एक शक्स ने कहा, अल्लाह की क कार दिये गे और फुना को मैंने बख्ष दिया तो लहाज़ा अल्लह करीम पर गल्ट गुमान हरगिज नहीं रखना चाहिए क्योंकि वो फरमाता है हदीस कुर्सी है मैं अपने बंदे के गुमान के करीब हूँ तो जैसा वो चाहे मैं रिसाथ रखे अबनिमसूद रदियALLAH अनहोंने फरमाया कस्वाला करीम की बंदा ल्लह करीम से जो अच्छा गुमान रखेगा ल्लह करीम उसे पूरा फरमाएगा तो इसलिए हर शक्त को चाहिए कि ल्लह करीम से खुस्न जन रखे यही जननत के गीमत है बल्कि अधिस पाक में आता है मुमिन को एमान के बाद अल्लह करीम के साथ खुस्न जन से बढ़ कर कोई अफजल चीज नहीं अता हुई अच्छा गुमान अच्छी अबादत है बल्कि आका करीम ने ताकीद के लिए फरमाया तुम लोग मरते वकत अच्छे गुमान रखना तो लहाज़ तौबा करें आईस्ते एहद करें अंदा गुनाहों से बचने का एहद करें और अल्लह करीम से इस तौबा पर कैम रहने की तौफीक मांगे कि या ला तुने मझे तौबा की तौफीक अता फरमाई है मेरे कुनहों को मौाफ फरमा अल्लह करीम हम सब को सची तौबा की तौफीक नसीब फरमाई और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आगर जरूर आप शिर फरमा दे और आपने अगर हमरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब करें अल्लह हम सब का हम यो नासिर हो इनके चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब केजे और बहुत फरमेशन थी जो तौबा करना चाहता है उसके लिए बहुत फिर फरमेशन है ये मेंने एक वीडियो में कहा था कि कया मत का दिन कभी भी आ सकता है तो हमारे गुनाव की माफी माइए करते हैं तो इसलिए हमारे गुनाव की माफी और अच्छे काम शुरू करने चाहिए और माफी माण लेने चाहिए माफी मांगना ही तोबा होता है तोबा का एक अलग तरीका है पर माफी मांगना ही तोबा होता है तो अगर हमें तो तोबा मतलब पता नहीं तो हम सिर्फ माफी माग समते हैं मतलब अल्ला से भगवान से तोबा का अभी तो इतना मेहन से इनुने वीडियो बनाए हो यही तो सम तो और उनने बताया कि अल्ला इतना रह्म वाला है कि वह कितनी भी वड़ी सजा मतलब आप गलती कि कीजिए अगर आप मतलब अपने मन में ठान भी लेंगे कि अब इम तोबा करनी है तो उसे एक नेकी की तोर पर लिखा जाएगा और जब तोबा करेंगे उसे दसने की तो हमें भी उनकी मतलब उनकी नहीं हमारे लिए तो हमें जन्नत में जाना इसलिए तो तोबा करने चाहिए तो बहुत अच्छे वीडियो ता तो चलिए अगली वीडियो में मिलेंगे